हेलो फ्रेंट्स और हमारे प्रिये छात्रगन दोस्तों एक बार फिर मैं सरूप सर आपका इस ओन लैंड क्लास में स्वागत करता हूँ चात्रगन जैसा कि हमारा चेप्टर अभी जारी है जारकन इतिहास रिलेटेट चेप्टर चल रहा है सासन दिरस्था और इसके पहले मुंडा नागवनसी पढ़हा मुंडा मान की इतियादी सासन दिरस्था के बारे में आपको मैंने समझाया लिखाया और बताया कि किन किन अ स्तरों पर काम करती है कौन कौन इसके अधिकारी है और कौन से अधिकारी का क्या काम है उसी करम में आज आपका सिलिबस का एक पार्ट है और वो चिप्टर है धोकलो शोहर शासन दिरस्था जो खड़िया लोगों की सासन दिरस्था है अर्थात खड़िया जन जाते की शास वह सोहर कहते हैं घरा मस्तर के परधान को ट्होक लो冷ब और उससे उचछ अस्तर के परधान को सोहर के नाम से पोका रा जाता है इसमें से धोक Χलो father ग्राम्सतर परधान है इसकर साहता है तूMM canta महतो इत्यादी प्रद्गारी होते हैं, जो निक्टारा ग्राम अस्तर पर धोकलो नहीं कर पाते, उसे सोहर के पास फेजी जाती है, देखा जाये तो समान रूप से धोकलो का अर्थ एक बैठक होता है, जबकि सोहर का अर्थ अध्यच होता है, चातरगन, आज आप नोट्स में हेडिंग देंगे, और हेडिंग होगा, धोकलो सोहर सासन ब्यवस्था, धोकलो सोहर, और किसकी है, तो खड़िया जनजाती की है, खड़िया समुदाय, देखे पाला पॉइंट, खड़िया जनजाती समुदाय की सासन ब्यवस्था को, धोकलो सोहर सासन ब्यवस्था कहते हैं, धोकलो सोहर सासन ब्यवस्था कहते हैं, उसी में समनेता या सासन ब्यवस्था दो अस्तरों पर, दो अस्तेज में, दो अस्तर पर काम करती है, गाउं अस्तर पर ग्राउं पंचाइत, अर्थात धोकलो ब्यवस्था, अर्थात धोकलो ब्यवस्था, जबकि उच अस्तर पर, जबकि उच अस्तर पर, अर्थात सोहर ब्यवस्था, अर्थात सोहर अस्तर पर, अर्थात सोहर अस्तर पर, सोहर पंचाइत, गाउं अस्तर पर, गाउं पंचाइत, अर्थात धोकलो ब्यवस्था, और उच अस्तर पर, सोहर अस्तर, अर्थात सोहर पंचाइत, पंचाइत, निक्स्ट पॉइंट, समान रुप से धोकलो का अर्थ बैठक होता है, जबकि सोहर का अर्थ अध्यच होता है, अध्यच होता है, नेक्स्ट पॉइंट, गौप अचायत, जिसे धोकलो बेश्था कहते हैं, इसके पर्मुक को इसके पर्मुक को भोकलो कहते हैं, जबकि अन्य अधिकारी में पर्मुक हैं, जबकि अन्य अधिकारी में पर्मुक हैं, महतो, पाहन, महतो, पाहन, करटाहा, करटाहा, जबकि अधिकारी में पर्मुक को इसके पर्मुक को इसके पर्मुक कहते हैं, भोकलो या डोकलो, मातो, डोकलो या डोकलो का सहायक होता है, अर्थात गाओं के मातपून बेक्ती मातो कहलाता है, पूर में, मतलब पहले, पूर में, गाओं को बसाने के कारण, पूर में, अज़े लिखिए, पहले, पूर में, मातो द्वारा गाओं को बसाने के कारण, पूर में, मातो द्वारा या पूर में, गाओं को बसाने के कारण, इन्हें मातो की उपाधी परदान की गई, पूर में, गाओं को बसाने के कारण, इन्हें मातो की उपाधी परदान की गई, और यह पद वानसानुगत होता है और यह पद वानसानुगत होता है यद पी इन्हें हटाने के लिए गाओं वाले आपसी सहमती कर हटा सकते हैं देखा जाए तो यह गाओं का मुख्या होता है परधान नहीं, परधान तो ढुकलो हो गया देखा जाए तो यह गाओं का मुख्या होता है गाउं का मुख्या होता है मुख्या होता है निक्स पॉइंट पाहन गाउं का पुजारी या धार्मिक प्रधान पाहन गाउं का पुजारी या धार्मिक प्रधान होता है इन्हें कालो इन्हें कालो के नाम से भी जाना जाता है कालो बोलिए या पाहन बोलिए इन्हें कालो के नाम से भी जाना जाता है कालो, इन्हें कालो के नाम से भी जाना जाता है यह पद वानसानुगत होता है एवम इवम इन्हें दी जाने वाले भूमी को पहनई भूमी को पहनई भूमी कहते है उसी में भले ही मातों की तरह यह पद वानसानुगत है भले ही यह पद मातों की तरह वानसानुगत है प्रंतु इन्हें बदला जा सकता है अर्थाथ गाँवालों की समती से पाहन को हटाया भी जा सकता है अर्थाथ गाँवालों की समती से पाहन को हटाया भी जा सकता है उसी में इन्हें बिभिन पर्व तेहवार इत्यादी के आउसर पर पूजा पाठ हे तू बुलाया जाता है बुलाया जाता है नेक्स पॉइंट परतिक गाँव में एक कर टाहा परतिक गाँव में एक कर टाहा होता है परतिक गाँव में एक कर टाहा होता है जो सासन संचालन में जो सासन के संचालन में चलाने में जो सासन संचालन में पर्मुक भुमी का में रूल पर्मुक भुमी का निभाता है निभाता है या कर्टाहा पद गाउं के किसी इमन्दार या कर्टाहा पद गाउं के किसी इमन्दार एवं नियाय प्रिये या कर्टाहा पद गाउं के किसी इमन्दार और नियाय प्रिये बिक्ति को दी जाती है और और कर्टाहा पद पर निक्त होने वाले बिक्तियों का और कर्टाहा पद पर निक्त होने वाले बिक्तियों का चैन चैन 20 से 25 गाउं के पंचाइद 20 से 25 गाउं के पंचाइद द्वारा मिलकर किया जाता है Next point कर्टाहा कर्टाहा जो सासन संचालन में कर्टाहा जो सासन संचालन में मतपून भुमिका निवाता है यह यह अपने गाउं से समंदित घटनाऊं तथा समस्याऊं यह अपने गाउं से समंदित घटनाऊं तथा समस्याऊं का सूचना पहुचाने का भी काम करता है साथी साथ या विभिन विबादों के फैसले से साथी साथ या विभिन विबादों के फैसले से राजा को आउगत भी कराता है आउगत भी कराता है उसे में यह पद वानसानुगत नहीं होता और ना ही इसे किसी परकार का बेतन दिया जाता है उसे में करटाहा पूजा पाठ द्वारा उन परिवारों के सुध्धिकरन करटाहा यह पूजा पाठ द्वारा उन परिवारों के सुध्धिकरन का कार भी करता है जिन्हें असुद्ध घोसित किया गया है जिन्हें असुद्ध घोसित किया गया है नेक्स पॉइंट समाने रूप से धोकलो सोहर सासन ब्योस्था पर मुंडा जन्जाती के सासन ब्योस्था का परभाव दिखलाई पड़ता है समान रूप से धोकलो सोहर सासन ब्योस्था पर मुंडा जन्जाती के सासन ब्योस्था का परभाव दिखाई पड़ता है नेक्स्थ पॉइंट धोकलो सोहर सासन ब्योस्था में ब्योस्था में सुध्धी करन का कारे जो कर्टाहा दुआरा किया जाता है धोकलो सोहर सासन ब्योस्था में जो सुध्धी करन का कारे कर्टाहा दुआरा किया जाता है उसे भात भितार उसे भात भितार उसे भात भितार कहते हैं कहते हैं नेक्स पॉइंट धोकलो सोहर सासन ब्योस्था में धोकलो सोहर सासन ब्योस्था में सबसे उच्तम अस्तर की परशासन की काई धोकलो सोहर सासन ब्योस्था में सबसे उच्तम या उच्तर अस्तर की उच्तर अस्तर की सासन ब्योस्था में ब्योस्था में कई गाउं को मिलाकर एक सोहर बनता है जिसका परधान सोहर कहलाता है कलाता है उसी में इसमें वैसे मामले सुलजाए जाते हैं इसमें वैसे मामले सुलजाए जाते हैं जिसका भुकलो अस्तर पर जिसका भुकलो अस्तर पर निर्ने नहीं हो पाता नहीं हो पाता नेक्स्ट पॉइंट नेक्स्ट पॉइंट खड़िया जनजाती के अग्रनी बिक्ती द्वारा खड़िया जनजाती के अग्रनी लोगों द्वारा 1934-35 इस्वी में खड़िया जन्दादी के अग्रणी लोगों द्वारा 1934-35 इस्वी में 35 इस्वी में अपने समाज को संगठित करने के उद्देश से खड़िया जन्दादी के अग्रणी लोगों द्वारा 1934-35 इस्वी में अपने समाज को संगठित करने के उद्देश से अखिल भारतिये खड़िया महासभा का गठन किया गया जिसे डोकलो के नाम से जाना जाता है और इस महासभा के दुआरा जाती पर्था का समर्थन जाती पर्था का समर्थन और पंचायती राजब्यश्था का बिरोद किया गया उसी में इस महासभा इस महासभा के अध्याच कुछ सभापती इस महासभा के अध्याच कुछ सभापती जो संपूर्ण खड़िया समाच का पढ़ान होता है इसे ढोकलो सोहर के नाम से इसे ढोकलो सोहर के नाम से भी जाना जाता है निस्ट पॉइंट खड़िया लोग बैठक में ढोकलो सोहर का चुनाव करते हैं जिसका कारेकाल तीन वर्स का होता है जिसका कारेकाल तीन वर्स का होता है होता है सोहर को सोहर को खड़िया राजा सोहर को खड़िया राजा भी कहते है सोहर को खड़िया राजा भी कहते है राजा भी कहते हैं नेक्स पॉइंट खड़िया राजा की सहाईता खड़िया राजा की सहाईता के लिए खड़िया राजा की खड़िया राजा वही सहूर खड़िया राजा मतलब कौन सहूर खड़िया राजा की सहाईता के लिए के लिए सचिव सचिव या लिखा कर खड़िया राजा की सहाईता के लिए सचिव या लिखा कर सलाकार या दिवान सलाकार या दिवान खड़ाची या तिजव अंकड तिजव अंकड खड़िया राजा की सहाईता है तू सचिव या लिखा कर सलाकार या दिवान खड़ाची या तिजव अंकड नामक अधिकारी होते हैं नामक अधिकारी होते हैं होते हैं नेक्स पॉइंट सुहोर जिसे राजा कहते हैं स्वयम अपने मंतरियों से मिलकर मंतरियों से मिलकर या बैठक कर मंतरियों से मिलकर या साथ बैठक कर बड़े मुकदमों का निप्टारा करता है बड़े मुकदमों का निप्टारा करता है जहां जुर्माना मुकदमों के अधार पर तै किया जाता है जर्माने के कुछ भाग जर्माने के कुछ भाग राजा अपने पास रखकर अपने मंतरियों के बेतन हे तू उप्योग करता है अपने मंतरियों के बेतन हे तू उप्योग करता है निक्स्ट पॉइंट खड़िया समाज में किसी गैर खड़िया को सामिल करने या खड़िया से ब्यवा है तू प्रस्ताव लाने के भी परंपरा या लाया जाता है जाता है नेक्स्ट पॉइंट समान रूप से समान रूप से खड़िया जन जाती तीन उप विभाग में रखी गई है समान रूप से खड़िया जन जाती को तीन सब्डिविजन तीन उप विभाग में रखी गई है जिसे हील खड़िया जिसे पर्थम हील खड़िया दीतिये धेल की खड़िया हील खड़िया, धेलकी खड़िया, धेलकी खड़िया, और तिर्थिये दूद खड़िया दूद खड़िया, में बाटा जाता है, और इन तीनों की स्वशासन पदती में, थोड़ा बहुत अंतर पाया गया है, नेक्स्ट पॉइंट में, धुकलो सोहर शासन ब्यवस्था में, या इस समाज में, मतलब खड़िया समाज में, या खड़िया समाज में, यौन समंधी अपराधो को, मांजी परगना सासन ब्यवस्था की सजा, बिटलाहा, बिटलाहा मन बताय था, यौन अपराधो की सजा है, बिटलाहा, जिसमें लोगों को बहिस्कृत करे जाती है, यौन, इस खड़िय समाज में, यौन समंधी अपराधो, अपराधी को, मांजी परगना सासन ब्यवस्था की सजा, बिटलाहा की भाथी, समाज से बहिस्कृत कर दिया जाता है, बहिस्कृत कर दिया जाता है, और लास्ट मन लिखिए, धोकलो सोहर सासन ब्यवस्था में, परतेक परिवार, परतेक परिवार, जिसे खूट कहते हैं, एक खूट का है, और खूट के अध्यच को खडिया घाट, और खूट के अध्यच को खडिया घाट के नाम से जाना जाता है, खडिया घाट के नाम से जाना जाता है, तो छातरकरन, अभी आपने ध्यान पुर्वक्त, समझा और नोट से लिखा है, धोकलो, सोहर, सासन ब्यवस्था, जिसमें धोकलो का अर्थ होता है, बैठक और सोहर का अर्थ होता है अध्यच, हमने ये भी देखा, गाव अस्तर पे अध्यच को प्रधान को ढुकलो, और उच अस्तर पर सोहर पंचात के प्रधान को सोहर कहते हैं, ये अध्यच, सोहर को राजा के नाम से ही बुकारते हैं, उसे खड़िया राजा कहा गया है, जो अपनी शासन कुचलाने के लिए दिवान, शलाकार, सचिव, खदान्ची, इत्यादी, प्रधिकारियों और मंत्रियों को रखने की रखी जाती है, ये रखने की परंपरा है, बिभीन, नयाईक कारे और अनप्रथास्नी कारे, खड़िया राजा अर्थात सोहर की द्वारा बैठा कर निरने लिया जाता है, देखा जाए, तो धोकलो सासरवेश्था बे, धोकलो और सोहर का पद वानसानुगत नहीं है, यह पद तीन-तीन वर्ष के लिए होता है, और उसे परिवर्तित कर दे जाती है, खड़िया समाज के लोगों के द्वारा, 1934-1935 में खड़िया समुदाए, अपने समाज को संगठित करने के उदेश से, अकिल भारतिये खड़िया समाज क्या स्थापना की, और इस समाज के सभापती होते हैं, देखा जाए, तो इस समाज के द्वारा, पंचायती राज का बिरोध और जाती पर्था का समर्थन किया गया, उसी परकार, ग्राम अस्तर पर देखा जाए, इसके परधान को बोलते हैं, धोकलो, ये अपनी सहायता है तू, मातो, पाहन, करटाहा रखता है, देखा जाए तो इन में से, मातो, एक परु मुख्या भी कहते हैं, मुख्या जरूर है, परंतु पर्धान तो भोकलो ही है, पुर में गाओं को, लोगों को गाओं बसाने के कारण, इसे मातो कपद दिया गया, इसके अलावा, पाहन, जो धार्मिक अनुश्वान का काम करता है, पुजा पाट आउसर पर काम करता है, उ उसे कालो के नाम से भी जाने जाती है, इसको दी गई भूमी को पहनाई भूमी के नाम से भी पुकार जाती है, यदपी, गाओं अस्तर पर, प्रशाश्निक और अनिकारियों को संचालन में, सबसे पर्म भूमी का अगर धुकलो को कोई करता है, तो वो है कर्टाहा, कर्टाहा, राजा के निर्ने को पहुचाने, संदेश स्वाहक और परशाश्निक लाने में मत पुन भूमी का धुकलो को करता रहता है, साथी धुकलो सुधी करन का भी भोधन के माध्यम से काम करता है, जिसे भात भितार के नाम से भी बुकारी जाती है, तो शातर गन, हमने सासन बेउस्था की सबसे अंतिम कड़ी का सिलिवस है, और उस सिलिवस का नाम दिया गया है, जातिये पंचाई सासन बेउस्था, छातर गन, हमने अभी मुन्डा, संधाल, हो, खडिया, उराउं की सासन बेउस्था पर चर्चा किया, और हमने उसका नोट से लिखा, बाकी और जातियों कोई भी, चाहे हो जातिये किसी में भी हो, कोई भी जातियों, उसकी अपने एक जातिये पंचाईत होती है, हम तरसा करेंगे अन जातिये पंचाईत के बारे में, तो शातर गन, नेश क्लास में हम हाजिर होंगे, जातिये पंचाईत सासन बेउस्था, जो सासन गयुज था कि सबसे अंतिम करी है उसकी जर्चा हम नेश क्लास में करेंगे ओके थाइंक्यू